हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में फिर से एक बार आपका स्वागत है और मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि कलर मशीन में अगर प्रिंट जो है लाइट आए या कुछ हल्का आए तो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे आपको पूरा मालूम पड़ेगा कि अगर लाइट कॉपी आ रहा है, हल्का प्रिंट आ रहा है तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो आप मेरे चैनल पर बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फिर मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो, ठीक है। ये रहा वीडियो आपका। ये मेरी जो मशीन है बत्तीस छब्बीस, ठीक है, ये बत्तीस छब्बीस है, कलर मशीन है और कलर मशीन के लिए ही ये वीडियो है, ठीक है। और कलर मशीन कोई भी हो canon की, लगभग यही प्रोसेस है उसमें, ठीक है। तो आपको ये फ्रंट खोल लेना है और ये जो ये डंडी लगी हुई है नीले कलर की प्लास्टिक की, इसको निकाल लेना है। देखिए ये यहाँ पे चार खांचे बने हुए हैं, तो इसमें इस डंडी को ये जो है ये नीचे कर लेना है, ठीक है, ऊपर नहीं करना है। तो आपको ये नीचे करके ये इसके अंदर डालना है और आराम से अंदर तक जाके और फिर निकाल लेना। पूरी जितनी ये अंदर जा सकती है पूरी अंदर करके क्लीन करना है आपको। ये नहीं कि थोड़ा सा जो चार अंगुल डाले और निकालिए, ऐसा कुछ नहीं, दो इंच चार इंच पूरा अंदर जाना चाहिए, ठीक है। ये पूरी अंदर गई और फिर से निकाल के इसको झाड़ के फिर से डाल दी। तो ये चारों में आपको क्लीन करना है आपके इस तरह करने से, और फिर से ये लगा दे, खोए नहीं, ठीक है, और फिर से बंद कर दें। तो इस तरह से आप लेज़र क्लीन कर देंगे तो आपका जो है लाइट कॉपी में इशू रहेगा तो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ये नंबर लिखे हुए हैं तो इन्हीं पे करना होता है, ठीक है। तो इनको क्लीन कर देंगे, आपकी लाइट कॉपी दूर हो जाएगी। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहें। धन्यवाद।